कैसे सूखे और फीले मटर देखते देखते हरे हो जाए तस्वीरें आपको चौका देंगी तस्वीरें गवा है परवल जिसे की लोग बड़े शौक से खाते हैं परवल की हकीकत जो आज आज आप हम आपको दिखाने वाले हैं वो आपको ये सोचने पर मदबूर कर देगी कि अपने घर आप परवल लाएं की ना लाएं और तर्बूज का एक ऐसा सच जो शायद आपको तर्बूज से नफरत कर दे और सब्जियों के बाद हम आपको दिखाते हैं फलों की हकीकत सबसे पहले हम आपको दिखाएंगे तर्बूज की लाली का राज सड़कों के किनारे या मंडी में बिकने वाला हर तर्बूज आखिर लाल ही क्यों दिखता है कभी आपने सवाल के बारे में गौर किया है सोचा है उसकी मिठास चीनी की तरह ही क्यूं होती है और आप भी इस हकीकत को अपनी आखों से देखे लाल तर्बूस को उसकी मिठास का जो काला सच आप देख सकते हैं तर्बूस में चीनी के घोल का इन्जेक्शन लगाया जाता है उसमें रंग मिला जाता आर्टिफिशल कलर ये तर्बूस की मिठास बढ़ाने के साथ साथ उसे लाल बना दे यह आर्टिफिशल कलर एरो त्री सिन भी होता है इससे इंजेक्शन के जरीए तर्बूज में इंजेक्ट कर दिया जाता है और फिर तर्बूज एकदम लाल दिखाई देने लिए होता है यह कलर यह कैमिकल सेहत के लिए इतना खतरनाक है कि डॉक्टर्स बताते हैं इससे कैंसर होने का खतरा है और अब जूस की हकीकत भी आप जान लीजिए जो सुनकर आप फिर से यह सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि जूस क्या पीकर वाकर ही आपकी सेहत बनेगी फल का जूस जो है सिर्फ दिखावे के लिए होता है छुपे कैमरे में अनार के जूस की हकीकत सामने आ गई अनार का जूस लाल दिखे इसके लिए इसमें रंग मिलाया जाता है और ये इंडिया टीवी के कैमरे ने कैद किया जूस पीने वालों की नजर बचाकर अनार में सिंथेटिक कलर डाला जाता है और एक बार फिर आपको याद दिला दें जिस कलर से कपड़े और कागज लाल किया जाते हैं उसी रंग का इस्तेमाल आपको लाल अनार का जूस देने में किया जाता है शुपए हुए कैमरे ने जो सच कैद किया आप देख सकते हैं सामने से आपको दिखाई नहीं देगा आपको लाल जूस आता दिखाई देगा लेकिन उसके पीछे का सच देखकर आप हैरत में पर जाएं और अब बात करते हैं मौसमी के जूस की जो अमूमन डॉक्टर्स कहते हैं कि बिमार होने पर दिया जाता है लेकिन उसकी हकीकत और भी चोकाने वाली है इंडिया टीवी के रिपोर्टर्स ने जो देखा उसे देखकर आप भी हैरत में पर जाएंगे जिन फलों से जूस निकाला जाता है उसमें पहले ही सैक्रीन और चीनी का घोल भर दिया जाता है मौसमियों को रस्बरा बनाया जाता है इंजेक्शन के जरिए सैक्रीन की घोलिया आप देख सकते हैं डाली जारी है पानी में मौसमी को छेद करके इसमें भिगो के रख दिया जाता है जिससे मौसमी भरी-भरी लगती है और मीची लगती है और जो कमी पेशी डाजाती है उसे बड़े-बड़े इंजेक्शन के जरिये मौसमी में सेक्रीन से भरा रस भर दिया जाता है और इन मौसमियों से खूब मीठा जूस निकलता है आप जूस समझ के पीते हैं लेकिन वो होता है चीनी मिला पानी